हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का इस चैनल पे मेरा नाम है देवाशिष and this is an Edshabner production इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं M-TEC के बाद PhD में convert करने वाले option के बारे में कई सारे लोगों को यह option मिलता है और हम इसमें यह discussion करेंगे कि क्या यह option सही होता है या नहीं तो लोग PhD में convert क्यों करते हैं यह सबसे पहले जान लेते हैं जिन लोगों का जो objective है वो clear होता है कि research में ही जाना है PhD करके किसी IIT, NIT में किसी अच्छे college में assistant professor अगर बनना है तो PhD ज़रूरी होती है तो ऐसे लोग PhD जल्दी से जल्दी complete करने की कोशिश करते हैं अगर आज आप एज देखो तो आपकी एज अभी होगी शाय 23 22 ऐसा कुछ होगा दो साल में अगर आपका emtech complete हो जाता है तो आपका 24 25 उमर होगा और उसके बाद फिर आपको PhD करने में पांच साथ साल लगेंगे तो you get your PhD at the age of 30 और 32, max to max 32 उसके बाद then you have to take some professional experience named postdoc और उसके बाद then you are eligible to apply for good institutes in India which are centrally funded like IITs, NITs तो basically दोस्तों PhD करना सबसे important हो जाता है और वो भी जल्दी से जल्दी कई सारे लोगों के पास emtech में होते हुए अपका जो emtech का प्रोग्राम है वो कनवर्ट करने का option आपको मिलता है ठीक है यह option आपको directly professor को convey करना है मतलब जो आपका choice है अगर आपको लगता है कि मेरे को यह करना है तो आप directly जाके professor से बात कर सकते हो starting से ही एक test होने तो उसमें अच्छे marks आने तो आपके go to your professor tell them that you want to do this all you need to do is to impress your professor with your work अभी होता क्या है मैं बताता हूँ अगर आपने आपकी PhD join कर ली जल्दी से जल्दी तो आपके दो साल बचते हैं मैं बताता हूँ कैसे अगर आपने normally PhD join की ठीक है मतलब after your M.Tech if you join your PhD एक साल के लिए आपको coursework complete करना पड़ता है ठीक है coursework का क्या मतलब है जैसे आप M.Tech में courses करते हो वैसे आपको करने पड़ते हैं उसके बाद फिर आप project proposal submit करते हो committee के सामने फिर वो accept होता है उसके बाद फिर आप अगले चार साल तक वो project complete करते हो उस पे PhD degree कमाते हो पलाना डिबाका जो भी है तो ऐसे पांच से साथ साल इंडिया में PhD complete करने के लिए लगते हैं अगर हम बात करें कि M.Tech से PhD अगर आपने program change कर लिया तो क्या होता है जो M.Tech में आपने पहले semester में जो course work किया है वो आपका PhD का गिना जाता है मतलब आपको फिर से PhD में course work करने की जरुरत नहीं पड़ती if you change your M.Tech program right in the middle of your one year मतलब आपके एक साल हो जाने के बाद आप PhD में चले जाते हो तो course work करने की जरुरत नहीं होती तो M.Tech का जो दूसरा साल है वो PhD का दूसरा साल ऐसे करके आप मान सकते हो so basically आपके M.Tech के दोनों साल बच जाते हैं and then you have enough time in your hands to search for jobs and complete your PhD as soon as possible PhD में आपके पहले दो साल में आपको 31,000 की fellowship मिलती है and for the next two years that fellowship increases to 35,000 रुपी इसमें plus HRA भी होता है if you are living outside the campuses of IITs और NITs अगर आप campuses में ही रहते हो तो यह आपको HRA नहीं मिनता लेकिन जो hostel life है campus life है वो काफी cheap है सारा कुछ वहाँ पे होता है तो 31,000 and 35,000 is also good enough आप इसमें काफी अच्छी जैसे आप daily जो routine है आपका बहुत बढ़िया चलता है there are all the facilities in IITs and in NITs so I would suggest जिन जिन लोगों को research या academics में जाना है यह clear है वो सारे लोग M.Tech को PhD में convert कने का option के बारे में सोच सकते हो ठीक है तो M.Tech में आपके पहले semester का pointer matter करेगा वो बहुत अच्छा रखना यह जैसे ही हो जाता है second semester के अंध तक लेकिन result नहीं आया होता है इसलिए first semester का ही pointer matter करता है तो second semester के अंत में ऐसे प्रोग्राम्स फ्लोट होने लग जाते हैं PhD अप्लिकेशन फ्लोट होने लगते हैं तो वहीं पे आप आपके प्रोफेसर को अप्रोच करके आपका प्रोग्राम्स प्रोग्राम्स करने की कोशिश कर सकते हो मेरे खुद के रूम्मेट ने IIT Delhi में ऐसा किया था and then he became a very good researcher in IIT Delhi, saved two years of his PhD, went on to do post-doc in UK and now he is doing very well the thing is if you do this as quickly as possible आपको बहुत अच्छी opportunities join करने का मौका मिलता है and trust me PhD is good enough अगर आपको रिली मतलब ऐसा लगता है कि PhD करनी चाहिए और नहीं तो PhD is also a very good thing उसमें सिर्फ लोगों ऐसा लगता कि बहुत जैसे पैसे की बारे में सोचते लोग यार आप कोई job start भी करोगे ना तो भी आपको कभी शायद ऐसा हो सकता कि इतनी salary मिले ऐसा नहीं है लेकिन PhD की life बहुत बहता है बहुत बढ़ी है work life balance बहुत सही है तो whoever wants to explore this option please do explore I have just talked to many of my friends many of my acquaintances and I'll be bringing out a lot of interviews for you wherein you will get to know the insights and the life of a PhD student and how did they go about all this अगर आपके कुछ बी डाउट्स हो तो comment section में डालिये हम जल्दी से जल्दी और सारे वीडियो ला रहे हैं तो subscribe करिये and मिलेंगे जल्दी ही तब तक के लिए ज्यान पीते रहे हैं